अगर आप चाहते हैं आपका गुलाब का पौधा बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करे तो इस वीडियो में कुछ ऐसी पाँच चीज़ें मैं आपको बताऊँगा जो अगर आप फॉलो करेंगे तो बहुत बढ़िया ग्रोथ आपको रो, rose plant पे देखने को मिल सकती है और फ्लावरिंग भी ज़बरदस्त हो सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोगों का Right Gardening यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ। देखिए, गुलाब का पौधा आप कैसे भी ग्रो कर रहे हैं, आपने कटिंग से ग्रो किया है या आप नर्सरी से लेके आए हैं, ये पाँच चीज़ें दोनों ही तरीकों पे अप्लाई होती हैं और अगर आप फॉलो करते हैं तो अच्छे रिजल्ट्स मेरे हिसाब से आपको मिलने चाहिए। मुझे अभी तक बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स अपने गुलाब के पौधों में इन टिप्स के थ्रू मिले हैं। तो पहली की टिप्स, पहली टिप्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। पहली टिप क्या है, वो है कि सही लोकेशन चूज करना अपने गुलाब के पौधे को ग्रो करने के लिए। गुलाब का पौधा एक सन लविंग प्लांट है और ऐसी लोकेशन में आपने इसको ग्रो करना है जहाँ पे छः से आठ घंटे की धूप इस पौधे पे पड़ रही हो। अगर इतने छः से आठ घंटे की धूप आपके पौधे पे नहीं पड़ रही है तो फ्लावरिंग पे थोड़ा सा इफेक्ट आ सकता है। प्लांट वैसे चल सकता है, उसमें फॉलिएज ग्रोथ होगी, उसमें स्टेम ग्रोथ होगी, उसमें लीव्स वगैरह सब आएँगी, लेकिन फ्लावरिंग की फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम हो सकती है। जैसे बहुत ज़्यादा चार पाँच गुलाब के पौधे आपको, गुलाब के फूल आपको देखने को नहीं मिलेंगे, एक दो फूल ही आपके प्लांट में आएँगे। तो आप इंश्योर करिए कि आप इसको ऐसी लोकेशन पे ग्रो कर रहे हैं जहाँ पे छः से आठ घंटे की धूप मिल रही है, अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स आपके गुलाब के पौधे में पड़ें। दूसरी टिप है प्रॉपर वाटरिंग। आपका जो गुलाब का पौधा है, अगर आप उसमें इनकंसिस्टेंट वाटरिंग करेंगे, इरेगुलर वाटरिंग करेंगे, कभी आपने ज़्यादा पानी दे दिया, कभी आपने कम पानी दे दिया, उससे होगा क्या, आपका जो प्लांट है वो स्ट्रेस में आ जाएगा और धीरे धीरे खराब हो जाएगा, मरना शुरू हो जाएगा। तो कोशिश करिए आप एक वाटरिंग शेड्यूल बना रहे हैं अपने गुलाब के पौधे के लिए। और जैसे मेरे सामने आप जो ये प्लांट देख रहे हैं, इसमें मैं हर तीन दिन में एक बार पानी देता हूँ और ये जो सारी की सारी आप जो खाली जगह देख रहे हैं, ये गुलाब के में, ये जो गमले में, ये दो इंची के आसपास जगह है, ये सारी की सारी मैं पानी से भर देता हूँ। धीरे धीरे मॉइस्चर इसमें मिट्टी एब्जॉर्ब कर लेती है, यहाँ पे मॉइस्चर बना रहता है और इससे ना ओवर वाटरिंग होती है ना अंडर वाटरिंग होती है। तो आपने जब कभी भी वाटरिंग करनी है अपने गुलाब के पौधे में, डीप वाटरिंग करनी है, इरेगुलर वाटरिंग नहीं करनी, इनकंसिस्टेंट वाटरिंग भी नहीं करनी। तीसरी टिप है रेगुलर फर्टिलाइजेशन। अगर आप अपने गुलाब के पौधे में चाहते हैं अच्छे फूल आए तो आपको कुछ खाद यूज़ करनी पड़ेंगी जो काफ़ी पावरफुल खाद है और आसानी से मार्केट में अवेलेबल है। तो पहली खाद है एनपीके। एनपीके का एक कोई भी बैलेंस्ड रेशो वाला फर्टिलाइजर आप यूज़ कर सकते हैं, उन्नीस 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 या बीस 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 रेशो वाला आप यूज़ कर सकते हैं। इसका पाउडर आता है, आप एक लीटर पानी में एक चम्मच मिला के अपने गुलाब के पौधे में हर पंद्रह से बीस दिन में यूज़ कर सकते हैं। कोई साइड इफेक्ट नहीं है, मैक्रो न्यूट्रिशन फर्टिलाइजर है, नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम मिलती है आपके गुलाब के पौधे को इस फर्टिलाइजर से। इसके साथ आप डीएपी भी यूज़ कर सकते हैं। डीएपी के चार से पाँच दाने हर पंद्रह से बीस दिन में आप एनपीके के साथ यूज़ कर सकते हैं, तो फ्लावरिंग में बहुत असर आपको अच्छा देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप ऑर्गेनिक खाद को यूज़ करना चाहते हैं तो वो है लिक्विड सीवीड एक्सट्रैक्ट, जिसमें इकसठ ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो मैक्रो फर्टिलाइजर्स में आपको नहीं मिलते, एनपीके जैसी खाद में नहीं मिलते, गाय की गोबर की जैसी खाद में नहीं मिलते। तो ये लिक्विड सीवीड एक्सट्रैक्ट भी मार्केट में आसानी से अवेलेबल है। इसमें इकसठ ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके प्लांट को ग्रो करने में और फ्लावरिंग करने में काफ़ी मदद करते हैं।
61 ऐसे कौन से माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उनमें से कुछ मैं आपको बता देता हूँ। इसमें मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, बोरॉन है, जिंक है, ऐसे काफ़ी ऐसे 61 और हैं जो आपके प्लांट को रिक्वायर्ड होते हैं। चौथी टिप काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप है, regular pruning, regular dead heading. अगर आप रेगुलर कटाई छटाई ग्रोइंग सीजन से पहले अपने गुलाब के पौधे की कर रहे हैं तो आपका पौधा काफ़ी अच्छे फ्लावर्स आपको ग्रो करके दे सकता है। जैसे कि ग्रोइंग सीजन सर्दियों से पहले सितंबर में थोड़ी सी कटाई छटाई कर दीजिए, क्योंकि सर्दियों में फिर गुलाब आने शुरू होंगे। अब जैसे गर्मी आ रही है तो फेब मार्च में थोड़ी सी कटाई छटाई कर दीजिए, तो गर्मियों से पहले भी आपका जो फ्लावरिंग सीजन है उससे पहले आपको गुलाब का पौधा तैयार हो जाएगा। आजकल जो नर्सरी में गुलाब के पौधे आ रहे हैं वो बारह महीने फूल देने वाले प्लांट है, बारहमासी पौधे बोला जाता है उनको। और ऐसा कुछ नहीं है कि सर्द गर्मियों में वो पौधा ख़राब हो जाएगा, सर्दियों में वो फूल ज़्यादा देगा। सर्दियों में तो बेशक फूल गुलाब का पौधा ज़्यादा देता है और गर्मियों में थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन प्लांट मरता नहीं है। अब जो हाइब्रिड वेराइटीज़ आती हैं वो बारह महीने चलने वाली वेराइटीज़ होती हैं। पांचवी और आखिरी टिप है दोस्तों, पेस्ट मैनेजमेंट, डिजीज़ मैनेजमेंट। अगर आप किसी भी तरीके जो आपका गुलाब का पौधा है उसमें बहुत frequently aphids, spider mites, fungal infections जैसे बग्स का बहुत अटैक होता है, बहुत इन्फेक्शंस होते हैं और मेजॉरिटी जो होते हैं वो ओवर वाटरिंग की वजह से होते हैं, इरेगुलर वाटरिंग की वजह से होते हैं, और या कोई आसपास कोई फंगल इन्फेक्शन कोई दूसरे प्लांट पे लगा है तो आपका गुलाब का पौधा उसको पकड़ सकता है। तो रेगुलरली आपने नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट का स्प्रे करना है। नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट भी एक कोल्ड कंप्रेस्ड फॉर्म में आता है और इस या तो आप लिक्विड सी सोप भी यूज़ कर सकते हैं। कोई भी लिक्विड सोप पानी में मिलाइए और उसको अच्छे से मिक्स करके उसको स्प्रे कर दीजिए हर पंद्रह से बीस दिन में। उससे भी आपका जो कोई भी इन्फेक्शन गुलाब के पौधे में लगा हुआ है तो वो चला जाएगा और आपका प्लांट फिर से हेल्दी हो जाएगा। लेकिन अगर आपके प्लांट में अटैक नहीं भी हो रखा इन चीज़ों का, तो ये जो इंसेक्टिसाइड फंजीसाइड है ये कंप्लीटली ऑर्गेनिक है, कोई साइड इफेक्ट आपके पौधे में नहीं होता। नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट है तो नीम तो आपको सब जानते ही हैं कितने अमेजिंग बेनिफिट्स होते हैं नीम के पत्तों का, तो उसी का एक्सट्रैक्ट का ये बनता है और कोई इसमें ख़राब बात नहीं है आपके पौधे के लिए। आप बिना किसी अटैक के भी, बिना किसी इन्फेक्शन के भी अपने पौधे में यूज़ कर सकते हैं और रेगुलर अपने शेड्यूल का इसको पार्ट बना सकते हैं। तो ये पांच टिप्स आप अपने गुलाब के पौधे में फॉलो करिए और देखिए क्या अमेजिंग रिजल्ट्स आपको अपने गुलाब के पौधे में मिलते हैं। फ्लावरिंग भी अच्छी होगी और ओवरऑल ग्रोथ भी अच्छी होगी और आपका प्लांट काफ़ी लंबे समय तक चलता रहेगा। ये पांच बेसिक टिप्स मैं इस प्लांट में फॉलो अभी तक करता आ रहा हूँ और ये मेरा तीन साल पुराना प्लांट है और देखिए अभी भी फ्लावरिंग कर रहा है, अभी भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ मुझे दिखा रहा है। फिर भी इस वीडियो में जो चीज़ें मैंने शेयर करी उसके बारे में कुछ कंफ्यूजन है, कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि रेगुलरली ऐसे ही प्लांट अपडेट्स आपको लाके मैं देता रहूँ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.